Hello everyone, good afternoon, welcome back to Parcham. I am Pooja और आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आने वाले एग्ज़ाम के लिए, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, one day exam, SSC, railway, banking, in fact आपका पीएससी एग्ज़ाम, तो उसमें ये बहुत हॉट टॉपिक होता है Buddhism एंड जैनिज्म के बारे में। तो आज के सेशन में हम Buddhism पर बात करेंगे और नेक्स्ट सेशन में हम जैनिज्म के बारे में बात कर रहे होंगे। ओके, तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि ये धर्म क्यों आए। तो अगर हम बात करते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में, तो उस समय सब कुछ बहुत अच्छा था और जो आपका, अ, कास्ट था, आपकी जो वर्ण व्यवस्था थी वो आपके काम के अकॉर्डिंग थी। जो व्यक्ति जो काम करता है उसके अकॉर्डिंग उनको वर्ण दिया गया था कि आप ब्राह्मण हैं, क्षत्रिय हैं, वैश्य हैं या शूद्र हैं। लेकिन जैसे जैसे हम वैदिक पीरियड में आते हैं तो उस समय जो ब्राह्मण होते हैं वो बहुत पावरफुल हो जाते हैं और जन्म के आधार पर, जन्म के आधार पर ही वर्ण व्यवस्था आ जाती है। तो जो हरिजन होते हैं या शूद्र वर्ग होते हैं उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं होता, उनको एजुकेशन सेक्टर में कोई योगदान नहीं होता और धीरे-धीरे जो फीमेल्स होती हैं, महिलाएं होती हैं, उनकी कंडीशन भी ख़राब होते जाती है। तो ये दो रीज़न हो गए, पहला महिलाओं की कंडीशन ख़राब होना, दूसरा हरिजनों के साथ गलत व्यवहार करना। तीसरी बात हम कर लेते हैं, अब वहाँ पे जनसाधारण की जो भाषा है, मतलब नॉर्मल हम हिंदी में बात कर रहे हैं, लेकिन जो उपनिषद है, वेद हैं, सारे कर्म कांड है, पूजा पाठ है, वो संस्कृत में हो रहा है, तो लोग उसे समझ नहीं पाते। तो ब्राह्मण वर्गों का एक बिजनेस शुरू हो गया था कि आप इस यज्ञ को करा लीजिए तो आपको एकदम, अ, निर्वाण मिल जाएगा या फिर, अ, स्वर्ग में आपकी एक टिकट बुक हो जाएगी। इस तरीके से बातें होने लगी थी। तो कर्म कांड बहुत ज़्यादा होने लगा था, समाज में कुरीतियाँ बहुत ज़्यादा हो चुकी थी। इसलिए इन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए दो नए धर्मों का उदय होता है, जिनमें से एक होता है Buddhism और दूसरा होता है जैनिज्म। तो आज हम उसी Buddhism के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपको आज की क्लास का पीडीएफ चाहिए तो हमारे वेबसाइट से या एप्लीकेशन के ज़रिए आप पीडीएफ को ले सकते हैं। लेकिन आप लोगों से मैं कहूँगी कॉपी पेन लेकर बैठिए और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लगते हैं पूरे सेशन में जो बोले जाते हैं आप उनको नोट कर लीजिए। डेफिनेटली यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अगर मैं रिसेंट क्वेश्चन की बात करूँ, पीएससी में क्वेश्चन आया था कि जो भगवान बुद्ध जब घर को त्यागते हैं, जिसको महा अभि अधिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है, उसका सिंबल क्या है? तो उसका सिंबल होता है हॉर्स, मतलब घोड़ा। ठीक है, तो वो सारी चीज़ों को भी यहाँ पर शामिल किया गया है। ठीक है, क्लास को ख़त्म होने के बाद आपको parcham की एप्लीकेशन पे जाना है और वहाँ पर आज की क्लास का क्विज आप दे देंगे, तो जिससे पूरा टॉपिक एकदम तैयार हो जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं Buddhism के बारे में, इनकी शिक्षा, इनके आर्किटेक्ट, क्या योगदान था, कंट्रीब्यूशन थे, कौन-कौन राजा ने क्या-क्या काम किया और बुद्धिस्ट की काउंसिल के बारे में यहाँ पे हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बुद्ध धर्म के ओरिजिन के बारे में। तो आज से लगभग 2600 साल पहले 2600 बीसी की अगर हम बात करें तो उस समय जो है वो बौद्ध धर्म का उदय होता है और इसके जो फाउंडर होते हैं वो Gautam Buddha कहलाते हैं। ठीक है, इनका जो Gautam Buddha होता है, इनका जन्म 563 बीसी में होता है और इन्होंने इनका जो धर्म है, जो गौ-, बुद्ध धर्म है, वो आपको पूरे साउथ, साउथ ईस्ट एशिया में, म्यांमार, जापान, कोरिया, चाइना, मंगोलिया, तिब्बत, इन सारे एरियाज में आपको बौद्ध धर्म देखने को मिलेगा। बौद्ध धर्म के फैलने का एक रीज़न ये था कि उस समय जो भाषा चलती थी नॉर्मली वो पाली भाषा थी और Gautam Buddha की जो भी स्पीच थी, जो भी टीचिंग्स थे वो पाली भाषा में दिए गए थे, इसलिए जो धर्म है वो काफ़ी फैला। दूसरा रीज़न था कि महिलाओं के एजुकेशन राइट्स देना, हरिजनों के साथ अच्छा व्यवहार करना, उनको संघ में शामिल करना, उनको भी धर्म में आने की परमिशन देना और कर्म कांड पूजा पाठ पे ध्यान ना देना, ये बुद्ध धर्म की कुछ पॉलिसीज थी जिसके कारण ये धर्म काफ़ी ज़्यादा फैल गया और ये पूरी दुनिया में का फोर्थ नंबर का सबसे बड़ा रिलीजन माना जाता है, सबसे बड़ा धर्म माना जाता है, क्योंकि Gautam Buddha की टीचिंग कुछ इस तरीके से से थी। वो हमेशा धम्म की नीति को फॉलो करते थे या मध्यम मार्ग को फॉलो करते थे। अभी मध्यम मार्ग या धम्म की नीति क्या होती है? धम्म की नीति का मतलब है आपको किसी से ज़्यादा अट्रैक्ट भी नहीं होना है, मतलब ज़्यादा मोह माया भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा वैराग्य भी धारण नहीं करना चाहिए। हमेशा मध्यम मार्ग या मध्य नीति, धम्म की नीति को फॉलो करते थे। अगर मैं सम्राट अशोक की बात करती हूँ तो 261 की अगर बात करें कलिंग के बैटल की, तो कलिंग के बैटल के बाद भी सम्राट अशोक ने Gautam Buddha की धम्म की नीति को फॉलो कर लिया था, है ना। उन्होंने भी Gautam Buddha की धम्म की नीति फॉलो करने के बाद बौद्ध धर्म का प्रचार किया। तो इस पूरे बौद्ध धर्म को स्प्रेड करने का काम बेसिकली दो राजाओं का नाम आता है, एक तो सम्राट अशोक है और दूसरे हैं कनिष्क। तो कनिष्क के समय भी बुद्ध धर्म का प्रचार बहुत ज़्यादा होता है और अब जो आज के समय में बुद्ध की स्टैच्यू देखते हैं, हंसती हुई, लेटी हुई, वो आपको मथुरा शैली या फिर गांधार शैली में देखने को मिलती है और उसको भी डेवलप करने का काम किसने किया है? कनिष्क ने किया है। कनिष्क ने ही बुद्ध की स्टेच्यूज बनाने का काम शुरू किया था। ठीक है, तो आइए हम Gautam Buddha के बारे में बात करना शुरू करते हैं और धीरे-धीरे आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे बुद्ध धर्म के जो फाउंडर हैं वो Gautam Buddha या कहलाते हैं। इनका एक्चुअल नेम सिद्धार्थ होता है। इनका जन्म 583 बीसी में होता है। कहाँ पर? भारत और नेपाल की जो बॉर्डर है वहाँ पे एक जगह है लुम्बिनी कपिल वस्तु, वहाँ पर इनका जन्म होता है। और इनके जो पिता होते हैं वो शाक्य क्लेन के राजा होते हैं, शाक्य की रॉयल फैमिली में इनका जन्म होता है। इनके फादर का नाम शुद्धोधन होता है और माता का नाम महामाया या माया देवी कहलाते हैं। बर्थ के सेवन डेज बाद ही महामाया की डेथ हो जाती है। तो इनकी जो स्टेप मदर होती है गौतमी, प्रजापति गौतमी, वो इनको पालन पोषण करती है, इनको बड़ा करती है, इसलिए बाद में गौतमी पुत्र भी कहलाते हैं, है ना, Gautam Buddha के नाम से इनको जाना जाता है। तो अगर मैं बात करूं कि जब Gautam Buddha फीमेल को संघ में एंट्री दे देते हैं, फीमेल्स को भी अपनी शिष्य बनाना शुरू कर देते हैं, तो प्रजापति गौतमी जो होती हैं वो फीमेल में पहली शिष्या होती हैं Gautam Buddha की। ठीक है, अब 16 साल की उम्र में, 16 इयर्स की एज में जो है वो Gautam Buddha की शादी हो जाती है। शाक्य क्लेन की ही रानी होती है यशोधरा से। उसके बाद उनको एक बेटा भी होता है जिसका नाम राहुल होता है। तो राहुल इनके बेटे का नाम है, सिद्धार्थ इनका खुद का नाम होता है। एक दिन एक क्लेन में अपने किंगडम में घूम रहे होते हैं और काफ़ी दुखी होते हैं कि सत्य की खोज मैं कैसे करूं, है ना। तो उनको चार लोगों से इनकी मुलाकात होती है। एक बूढ़ा व्यक्ति है जो दुखी है, एक मृत व्यक्ति है तो वो मर चुका है, ठीक है, एक व्यक्ति है जो कि बीमार है वो भी दुखी है, लेकिन एक व्यक्ति उनको मिलता है जो कि मॉन्क या संत होता है। तो इन चारों में सबसे खुश उनको दिखाई देते हैं संत। तो वो सोचते हैं कि इस मोह माया में कुछ नहीं रखा है, अब तो हमको घर त्याग देना चाहिए और सत्य की खोज में, है ना, ज्ञान की प्राप्ति के लिए घर से निकल जाना चाहिए। तो 29 ईयर की एज में, 29 साल की उम्र में जो है वो Gautam Buddha घर को छोड़कर चले जाते हैं और छः साल तक वो भटकते रहते हैं। और उसी बीच में उनकी मुलाकात आचार्य आलार कलाम से होती है। आचार्य आलार कलाम को ही अपना गुरु बना लेते हैं। छः साल ये घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं और 35 साल की एज में, 35 ईयर की एज में इनको जो है बोध गया ट्री के नीचे, है ना, बोध गया पेड़, पीपल का पेड़ के नीचे निरंजना नदी के किनारे इनलाइटमेंट होता है, मतलब ज्ञान की प्राप्ति होती है, ठीक है, ज्ञान की प्राप्ति होती है। और ज्ञान की जब उनको प्राप्ति होती है तो अब ये सोचते हैं कि मैं अपने इस ज्ञान को सभी लोगों को फैलाऊं। तो ये सारनाथ पहुंचते हैं और सारनाथ में पांच लोगों को अपना पहला उपदेश देते हैं, अपनी पहली टीचिंग देते हैं। कहाँ पर? सारनाथ में, जो कि यूपी में ही पड़ता है। तो यहाँ पे तीन घटनाएं हुई। पहली घटना हुई कि इन्होंने घर को त्यागा। घर को त्यागने की जो प्रोसेस होती है बुद्ध धर्म में वो महा अधिनिष्क्रमण के नाम से जानी जाती है और उसको हम हॉर्स मतलब घोड़े से दिखाते हैं। इसके बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई जिसको इनलाइटमेंट या निर्वाण के नाम से जानते हैं, है ना। अब यहाँ पर बोधि ट्री को इससे रिप्रेजेंट किया जाता है, बोधि ट्री या पीपल का पेड़। अब यहाँ पे जैनिज्म और बौद्धिज्म में एक छोटा सा डिफरेंस ये होता है कि बौद्धिज्म में निर्वाण का मतलब होता है ज्ञान की प्राप्ति। तो ज्ञान की प्राप्ति तो आपको जीवित अवस्था में होगी, जीते जीते होगी, लेकिन जैनिज्म में निर्वाण का मतलब होता है आफ्टर डेथ, मतलब डेथ के बाद निर्वाण होता है। तो ये बेसिक डिफरेंस है। जबकि यहाँ पर Buddhism में आफ्टर डेथ की जो कंडीशन है उसको महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगर अगली बात करें तो बौद्ध धर्म की पहले जो शिक्षा उन्होंने दी थी वो सारनाथ में दी थी और इसको हम धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से दिखाते हैं और धर्म चक्र परिवर्तन जो है इसको हम डिनोट करते हैं व्हील से। इसके बाद बहुत सारे राजवंशों में घूमते रह गए, कपिल वस्तु, वैशाली, राजगिरी, सभी जगह इन्होंने घूमा और सबसे ज़्यादा जो अपने उपदेश दिए वो श्रावस्ती में दिए। कहाँ पर दिए इन्होंने सबसे ज़्यादा उपदेश? अपने सबसे ज़्यादा उपदेश उनके द्वारा श्रावस्ती में दिए गए। श्रावस्ती में उनकी मुलाकात एक अंगुलीमाल डाकू से भी होती है, तो अंगुलीमाल डाकू को इन्होंने अपना शिष्य भी बनाया। फिर एक कुशीनगर पहुंचते हैं और अपना अंतिम उपदेश जो है वो कुशीनगर में देते, देते हैं और उनके इस समय जो शिष्य है वो सुभद्र है। तो सुभद्र इनके शिष्य होते हैं ये, जिनको ये अपना अंतिम उपदेश कुशीनगर में देते हैं। इनकी जो भी टीचिंग है वो पाली भाषा में है। और फिर 80 साल की उम्र में, 80 साल, 80 ईयर्स की एज में 483 बीसी में इनकी डेथ हो जाती है यूपी के कुशीनगर में, ठीक है, यूपी के कुशीनगर में इनकी डेथ हो जाती है और इस घटना को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। क्लियर। अब इसके बाद अब Gautam Buddha की डेथ हो चुकी है। अब कंडीशन ये है कि उनकी जो भी शिक्षाएं हैं उनको संकलित किया जाना चाहिए, ठीक है। अच्छा, Gautam Buddha जब घर को त्यागते हैं तो अपने साथ एक घोड़े को लेकर जाते हैं और उस घोड़े का नाम कंथक होता है। ये प्रश्न भी एग्जाम में पूछा गया है। ये आप देख सकते हैं महाबोधि ट्री है जिसके नीचे इनको इनलाइटमेंट हुआ था, ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, पीपल का पेड़। हालांकि शशांक नाम का एक राजा होता है आगे चल के, तो वो इस बोधि ट्री को कटवा देता है। ये बात कर लेते हैं स्तूप, जहाँ पे डेथ के बाद, महापरिनिर्वाण के बाद जो बौद्ध के अवशेष होते हैं, Gautam Buddha के अवशेष होते हैं, उनको यहाँ पे रखा जाता है। इस तरीके से गोलाकार संरचना, इसको हम स्तूप कहते हैं। इस स्तूप की पूजा की जाती है। आगे का ये जो फ्रंट दरवाज़ा दिख रहा है इसको तोरण के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। सम्राट अशोक ने जो है काफ़ी सारे स्तूपों का निर्माण कराया था जहाँ पे Gautam Buddha के अवशेषों को रखा गया है। अब इनकी टीचिंग के बारे में बात कर लेते हैं। तो महात्मा बुद्ध जो थे वो चार बेसिक कॉन्सेप्ट पे काम करते थे, चार आर्य सत्यों पे काम करते थे। अच्छा, वो चार आर्य सत्य क्या है? तो पहला है कि अगर आप इस संसार में रह रहे हो तो काफ़ी सारे दुख होंगे इस संसार में। अच्छा, दुख है अगर आपको तो उस दुख का कोई ना कोई तो रीज़न होगा, कारण होगा। अगर किसी दुख का कोई कारण है तो उसका निरोध भी होगा, मतलब निवारण भी होगा। तो बिल्कुल सभी लोगों ने कहा हाँ, इस संसार में दुख है, दुख के कारण है और दुख का निवारण भी है। उनसे पूछा गया कि क्या रीजंस है, मतलब क्या, किस तरीके से हम इन दुखों को निवारण कर सकते हैं, निरोध कर सकते हैं। तो इन्होंने अपने अष्टांग मार्ग दिए। इन अष्टांग मार्ग के जरिए आप दुखों को कम कर सकते हैं। तो चार आर्य सत्य कौन से दिए इन्होंने? दुख है, दुख का कारण है, दुख का निवारण है और निवारण के लिए अष्टांगिक मार्गों को फॉलो करना चाहिए। अब वो अष्टांगिक मार्ग या आठ मार्ग कौन से हैं? तो एट फोल्ड पाथ कहलाते हैं। सम्यक दर्शन हो गया, सम्यक ज्ञान हो गया, है ना। तो right view, right intention, right speech, right action, right livelihood, right mindfulness, right effort और राइट कंसंट्रेशन, ये अष्टांगिक मार्ग कहलाते हैं जो बुद्ध की शिक्षाओं में शामिल है। इसके अलावा ये जो बौद्ध धर्म को फॉलो करने वाले लोग थे वो दो क्लास में थे, एक होते थे भिक्षु और एक होते थे उपासक। भिक्षु कौन होते थे? जो घरों को त्याग देते थे, गृहस्थ अवस्था को छोड़ देते थे, घर को त्याग कर संन्यासी हो जाते थे और बिहारों में रहा करते थे। बिहारों में रहा करते थे, उनको हम मॉन्क भी कहते हैं, तो वो कहलाते थे भिक्षु। दूसरे होते थे उपासक, जो बौद्ध धर्म को फॉलो करते थे लेकिन घर पर ही रहते थे, गृहस्थ जीवन को ही साथ-साथ बौद्ध धर्म को जो फॉलो करते थे वो उपासक कहलाते थे। तो यहाँ पे बिहार में कौन रहता था? भिक्षु। तो यहाँ पे पूरे बौद्ध धर्म में दो पार्ट्स मिलेंगे, भिक्षु मिलेंगे और उपासक मिलेंगे, ठीक है।
अब ये जो भिक्षु थे या जो मॉन्क्स हैं और या जो बौद्ध धर्म के उपासक हैं, उनको पंचशील को भी फॉलो करना चाहिए, ऐसा बुद्ध, बुद्ध का, Gautam Buddha का कहना था। अब ये पंचशील क्या होते हैं कि पहली चीज़ तो हिंसा नहीं करना, किसी जीव को मारना नहीं है, चोरी नहीं करना है, झूठ नहीं बोलना है, सेक्सुअल मिसकंडक्ट नहीं होना चाहिए और टॉक्सिक सब्सटेंस, ड्रग वगैरह, ड्रंक, ड्रिंक, ड्रग्स ये सब नहीं लेना चाहिए। ये सारी चीज़ें पंचशील के अंतर्गत आती हैं जो Gautam Buddha ने कहा था। ठीक है, अब Gautam Buddha ने जो भी स्पीच इन 45 सालों में 45 इयर्स तक इन्होंने अपनी जो भी स्पीच थी वो पाली भाषा में दी और सारी स्पीच कैसी थी? ओरल थी। इनके जो पहले शिष्य थे वो आनंद थे। Gautam Buddha के पहले शिष्य कौन थे? आनंद थे। इन लोगों ने डिसाइड किया कि Gautam Buddha की जो भी स्पीच है, जो भी इन्होंने बातें की गई हैं, इन सारी चीज़ों को हमें लिखना चाहिए, डिकोड करना चाहिए, जिससे आगे हम इस इनकी जो टीचिंग है उसको स्प्रेड भी कर सकें। इसलिए यहाँ पे समय समय पे क्या बुलाई गई? काउंसिल बुलाई गई, है ना। तो टोटल 4 काउंसिल जो है यहाँ पर होती हैं, जहाँ पे बुद्ध धर्म की जो शिक्षाएं हैं उनको संकलित किया जाता है और तीन पिटक, त्रिपिटक की भी रचना की जाती है। अभी त्रिपिटक क्या क्या है और इसमें क्या बात है अभी हम आगे देखेंगे, तो ज़रा देख लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं तीन पिटक के बारे में। तो विनय पिटक, सुत्त पिटक और अधिधम्म पिटक, तीन ऐसी रचनाएं हैं जो बौद्ध धर्म का सार मानी जाती हैं, जिसमें Gautam Buddha की सारी टीचिंग शामिल है। सबसे पहले बात करते हैं विनय पिटक के बारे में। जैसे कि मैंने कहा कि भिक्षु जो होते थे, मॉन्क जो थे, वो बिहारों में रहा करते थे। अब बिहार में आप रह रहे हो तो आपके लिए कुछ रूल्स होंगे, आपको किस तरीके से रहना है, डिसिप्लिन्स के रूल क्या हैं, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ है, rule of conduct and discipline जो है मॉन्क्स के लिए, वो सारी चीज़ें आपको विनय पिटक में देखने को मिलेंगी। उपाली ने विनय पिटक की रचना की है। अगली बात करते हैं सुत्त पिटक। तो सुत्त पिटक लिखा है आनंद के द्वारा, जो Gautam Buddha के पहले शिष्य माने जाते हैं। तो भगवान बुद्ध की जो भी टीचिंग्स थी, जो भी शिक्षाएं थी, वो सुत्त पिटक में देखने को मिलती हैं। अगला आता है अधिधम्म पिटक। ऐसा माना जाता है सम्राट अशोक के समय अधिधम्म पिटक को लिखा गया है। अधिधम्म पिटक में भी भगवान बुद्ध की शिक्षाएं या टीचिंग्स शामिल हैं और कुछ रूल्स को भी यहाँ पे शामिल किया गया है। कुछ और चीज़ें जो हैं वो Buddhism से रिलेटेड है, Buddhism से रिलेटेड है। जैसे कि अगर मैं बात करूं जातक कथाएं, सभी ने सुनी होंगी और हो सकता है आप में से किसी ने पढ़ी हो। लगभग 500 से ज़्यादा जातक कथाएं जिसमें भगवान बुद्ध के जीवन, उनके पूर्व जीवन की जो भी कथना, कहानियाँ हैं वो जातक कथाओं में मिलती हैं। इसके अलावा है मिलिंद पन्हा। मिलिंद पन्हा तो यहाँ पे यूनानी जो राजा हुआ करता था मिनांडर, और एक बौद्ध मॉन्क थे जिनका नाम था नागसेन। तो मिनांडर और नागसेन के बीच में जो भी कन्वर्सेशन होती है वो आपको मिलिंद पन्हों में देखने में मिल जाएगी।
इसके अलावा दीपवंश के बारे में बात करते हैं तो दीपवंश में आपको सिंहल आइलैंड, सिंहल आइलैंड मतलब श्रीलंका के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। महावंश, दीपवंश, ये सभी Buddhism से रिलेटेड है। अब पीएससी का एक क्वेश्चन पूछा गया था कि बौद्ध धर्म का ऐसा कौन सा ग्रंथ है जिसमें आपको सिक्सटीन, सोलह महाजनपद के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है, तो उस ग्रंथ का नाम होता है आगुंतर निकाय। तो आगुंतर निकाय में आपको बौद्ध धर्म के में सोलह महाजनपदों के बारे में इंफॉर्मेशन भी मिल जाएगी। ये बिहार है जहाँ पे बौद्ध मॉन्क रहा करते थे, इसके अपने रूल्स हुआ करते थे, है ना। जो बौद्ध के ग्रुप्स होते थे उनको संघ कहा जाता था और पहले संघ में महिलाओं को एंट्री नहीं थी, बाद में संघ में आनंद के कहने पे Gautam Buddha ने महिलाओं को भी एंट्री दे दी थी। ठीक है, यहाँ पर एक फेस्टिवल भी होता था जिसका नाम था परवन। परवन में क्या होता था, बेसिकली जो बारिश का रीजन होता, सीजन होता था उस समय परवन होता था। तो पूरे साल में जो भी बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा गलत काम किए गए हैं या कोई भी गलती की गई है तो उसको एक्सेप्ट किया जाता था, और अगर अपराध जो है किया गया, क्राइम जो है वो ज़्यादा ही ऐसे सोचने योग्य है तो फिर उनको उस हिसाब से सज़ा भी दी जाती थी। तो वो फेस्टिवल भी बारिश के समय हुआ करता था। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि महात्मा बुद्ध ने अपनी अंतिम बारिश कहाँ देखी, तो वैशाली में देखी थी। अगली बात कर लेते हैं टीचिंग का। यहाँ पे यूनिवर्सिटी की बात कर लेते हैं। जो शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र बुद्ध के समय था वो था नालंदा यूनिवर्सिटी। ठीक है, नालंदा यूनिवर्सिटी बाद में इसको डिस्ट्रॉय भी कर दिया गया था। हाल ही में इंडियन गवर्नमेंट और दस अलग कंट्रीज ने मिलकर डिसाइड किया है कि हम वापस से इस यूनिवर्सिटी को रिकंस्ट्रक्ट करेंगे। तो नालंदा यूनिवर्सिटी शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र माना जाता था। आइए अब हम बात कर लेते हैं buddhist Council के बारे में। चार मेजर काउंसिल होती हैं। पहली काउंसिल की बात करते हैं। बुद्ध की डेथ के जस्ट बाद पहली काउंसिल ही बुला ली जाती है आनंद के द्वारा। क्यों? जिससे महात्मा बुद्ध की जो भी स्किल्स थी, जो भी टीचिंग्स थी, उनको हम स्टोर कर सकें। तो फोर एटी थ्री बीसी में पहली काउंसिल होती है। उस समय जो राजा होते हैं वो अजात शत्रु होते हैं। ठीक है, अजात शत्रु के समय फोर एटी थ्री बीसी में पहली काउंसिल होती है कहाँ पर? राजगृह में। और राजगृह कहाँ पड़ता है? तो बिहार में ही पड़ता है। अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप थे। और इस पहली काउंसिल में ही सुत्त पिटक और विनय पिटक को लिखा गया था। तो फर्स्ट काउंसिल में सुत्त पिटक और विनय पिटक को लिखा गया। सेकंड काउंसिल की बात कर लेते हैं तो सेकंड काउंसिल सौ साल बाद होती है, मतलब थ्री एटी थ्री बीसी में होती है। उस समय इसको बुलाया था कालाशोक ने, कहाँ पर? वैशाली में। और सब कमी यहाँ पे प्रेसिडेंट होते, तो पहली राजगृही में, दूसरी हो गई वैशाली में। तीसरी काउंसिल, तीसरी काउंसिल बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि इसको अशोक बुलाते हैं, कहाँ पर? पाटलिपुत्र में। ठीक है, टू फिफ्टी बीसी में। मोगलीपुत्ता तीसरा जो है वो इस समय इसके प्रेसिडेंट होते हैं। ठीक है, तो तीन काउंसिल हो गई, पहली राजगृही में, दूसरी वैशाली में और तीसरी हो गई पाटलिपुत्र में। चलिए अगली बात करते हैं, लास्ट काउंसिल, फोर्थ काउंसिल है। इसी काउंसिल के बाद आप देखोगे कि जो बौद्ध धर्म है वो मिडिल ईस्ट तक पहुंच चुका है, कश्मीर से लेकर आप देखेंगे चाइना, मंगोलिया तक पहुंच चुका है। ये 72 एडी में काउंसिल होती है और ये कुंडलवन कश्मीर में होती है और इसको बुलाता कौन है? कनिष्क बुलाता है। और कनिष्क का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है बुद्ध धर्म को प्रचार करने में।
ठीक है। और यही फोर्थ काउंसिल होती है जब बौद्ध धर्म दो स्कूल्स में, दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, हीनयान और महायान, ठीक है। तो चार काउंसिल हमने ओवरऑल देख ली है, कौन-कौन सी। पहली काउंसिल राजगिरी में होती है अजातशत्रु के समय, दूसरी काउंसिल कहाँ होती है, वैशाली में कालाशोक के समय होती है, तीसरी काउंसिल पाटलिपुत्र में होती है अशोका के समय, और चौथी काउंसिल कश्मीर कुंडलवन में कनिष्क के समय होती है। तो आर वी पी के ये चारों काउंसिल के कोड नेम आप याद रख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं स्कूल ऑफ Buddhism की। तो बेसिकली हम तीन ब्रांच डिस्कस करेंगे यहाँ पर। महायान, हीनयान तो आपको पता है, सबसे लेटेस्ट जो ब्रांच होती है वो वज्रयान कहलाती है। तो इन तीनों के बारे में एक एक करके हम बात करना शुरू करते हैं। सबसे पहली बात महायान। तो देखिएगा, भगवान बुद्ध बिल्कुल अगेंस्ट थे मूर्ति पूजा के, है ना, वो कर्मकांड पूजा पाठ पे उतना बिलीव करते नहीं थे। तो महायान जो ब्रांच है वो भगवान, जो Gautam Buddha थे उसको भगवान मानती है और उनका स्टैच्यू बनाती है और मूर्ति पूजा की शुरुआत करती है। तो जो, जो लोग, जो लोग भी भगवान बुद्ध को भगवान मानते हैं और उनकी मूर्ति पूजा बनाते हैं, उनकी मूर्ति पूजा करते हैं, वो सभी लोग महायान ब्रांच के कहलाते हैं। महायान एक संस्कृत भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है ग्रेट व्हीकल, ठीक है, ग्रेट व्हीकल इसको बोला जाता है। ये जो धर्म है ये middle, middle Asia, South East Asia, China, Korea, Tibet, Japan में आपको महायान का स्कूल ही देखने को मिलेगा। हिनायान, हिनायान का मतलब होता है लेजर व्हीकल, ठीक है। अब ये लोग जो होते हैं वो भगवान को, भगवान Gautam Buddha को जो है वो महापुरुष की तरह कंसीडर करते हैं। वो कहते हैं उनकी, उन्होंने जो बातें दी, उन्होंने जो बातें कही, टीचिंग्स जो थी इनकी वो बहुत अच्छी है, हमको उनको अपने जीवन में फॉलो करना चाहिए। तो Gautam Buddha की टीचिंग को, उनके जो प्रिंसिपल्स हैं, रूल्स हैं, उनको जो लोग फॉलो करते हैं, मूर्ति पूजा नहीं करते हैं, वो हिनायान कहलाते हैं, ठीक है। अंत में जो लास्ट ब्रांच आती है वो वज्रयान कहलाती है, the vehicle of the thunderbolt. ये लोग बिल्कुल नई ब्रांच है और ये लोग जो है वो भगवान बुद्ध को एकदम अलौकिक पुरुष, जादूगर, मैजिशियन समझने लगे हैं और तंत्र मंत्र वगैरह करने लगे, कर्म कांड पे ज़्यादा ध्यान देने लगे हैं और ये ब्रांच कहलाती है वज्रयान। इस तरीके से तीन ब्रांचेज आपको देखने को मिलेंगी। अब बात कर लेते हैं स्प्रेड ऑफ Buddhism के बारे में। तो बुद्ध धर्म के विचारों को फैलाने के लिए संघ बनाए जाते थे जिसमें साधु रहा करते थे और वो ही बुद्ध धर्म की टीचिंग्स को फैलाते हैं। और आज भी आप देखोगे संघ या बिहार होते हैं जिनमें बौद्ध भिक्षु रहते हैं और बौद्ध धर्म की टीचिंग को वो फैलाने का काम करते हैं, ठीक है। ये जो सारी चीज़ें थी वो पाली भाषा में थी उस समय। इसके अलावा सम्राट अशोक और कनिष्क का नाम देखने को बेसिकली मिलेगा। सम्राट अशोक मौर्य वंश के थे, लेकिन उन्होंने बौद्ध धर्म को अडॉप्ट कर लिया था और उसकी धम्म की नीति को फॉलो किया था कलिंग के बैटल के बाद। इनफैक्ट इन्होंने अपने जो बेटा और बेटी थे, संघमित्रा और महिंद्रा थे, उनको भी श्रीलंका भेजा था बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए। इनके द्वारा बहुत सारे स्तूपों का कंस्ट्रक्शन भी अशोक के समय किया गया। इन्होंने गंधार, कश्मीर, ग्रीस, श्रीलंका, वर्मा मतलब म्यांमार, इजिप्ट, थाईलैंड में बौद्ध धर्म का प्रचार किया। उसके बाद कनिष्क ने भी पूरे मिडिल एशिया तक जो है वो बौद्ध धर्म को फैलाया। ठीक है, अब contribution of Buddhism to Indian culture, तो क्या कंट्रीब्यूशन इंडियन कल्चर में Buddhism का देखने को मिलता है? तो पहला कंट्रीब्यूशन, ये अहिंसा को फॉलो करते थे, हिंसा नहीं करनी चाहिए हमको, तो अहिंसा पे बिलीव करते थे, पहली चीज़ तो ये है। दूसरी बात, इन्होंने गर्ल्स एजुकेशन पे बहुत काम किया, शूद्र या हरिजन जो वर्ग था, दलित जो वर्ग था, उनके वेलफेयर के लिए काम किया और इसी को आगे स्प्रेड किया है बाबा साहब अंबेडकर ने। बाबा साहब अंबेडकर ने भी दलितों के उत्थान के लिए काम किया था और बाबा साहब अंबेडकर जो थे वो भी Buddhism को फॉलो करते थे। ठीक है, साथ ही साथ बहुत सारे स्तूप यहाँ पर देखने को मिलते हैं जो कि आपको Buddhism कल्चर के बारे में बताते हैं, जैसे कि बाघ की गुफाएं हैं, अजंता एलोरा की गुफाएं हैं, सांची के स्तूप हैं, बौद्ध गया का स्तूप है, भरहुत का स्तूप है। ये सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है। यहाँ पर जो एजुकेशन सेंटर थे वो विक्रमशिला और नालंदा यूनिवर्सिटी हुआ करती थी। ठीक है, इस तरीके से पूरा बुद्ध धर्म फैला हुआ था। कुछ ऐसी साइट्स भी हैं Buddhism की जो यूनेस्को की हेरिटेज साइट में शामिल है, जैसे कि नालंदा यूनिवर्सिटी बिहार की, सांची के स्तूप मध्य प्रदेश में है, महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स बोध गया बिहार में है और अजंता एलोरा की जो केव्स है वो औरंगाबाद महाराष्ट्र में है और ये सभी यूनेस्को की हेरिटेज साइट में शामिल हैं और सभी के सभी Buddhism से रिलेटेड हैं। आइए एक छोटा सा क्विक रिवीजन कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। जन्म, अगर हम बर्थ की बात करें तो मैंने बताया 583 बीसी में होता है इनका जन्म। पूर्णिमा का दिन इनके लिए खास होता है क्योंकि पूर्णिमा के दिन ही बुद्ध पूर्णिमा सेलिब्रेट होती है ना। पूर्णिमा के दिन ही Gautam Buddha का जन्म हुआ था, पूर्णिमा के दिन ही इनको इनलाइटमेंट हुआ था और पूर्णिमा के दिन ही महापरिनिर्वाण हुआ था। इसलिए पूर्णिमा का दिन जो होता है वो बहुत खास होता है Buddhism के लिए। जन्म को लोटस और बुल के सिंबल से दिखाया जाता है। अगली अभी अगला जो इवेंट था वो था महाभिनिष्क्रमण, मतलब घर को त्याग देना, और हॉर्स था, इनके हॉर्स का नाम कंथक था, ठीक है, जिसके साथ इन्होंने घर को त्यागा था। फिर 29 साल की उम्र में घर को त्याग दिया। 35 साल की उम्र में निरंजना नदी के किनारे या फल्गु नदी के किनारे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, जिसको हमने निर्वाणा बोला है, बोधि ट्री इसका सिंबल है। फिर जब ज्ञान की प्राप्ति हो गई 35 साल की उम्र में, 5 लोगों को इन्होंने अपना पहला ज्ञान दिया, उपदेश दिया सारनाथ में, जिसको आपने बोला धर्म चक्र परिवर्तन, इसको दिखाते हैं व्हील से, चक्र से। और लास्ट घटना होती है महापरिनिर्वाण की, डेथ, स्तूप से इसको दिखाते हैं, कुशीनगर में डेथ हुई थी, ठीक है, 80 साल की उम्र में। तो ये Gautam Buddha के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन थी, आई होप आपको समझ में आई होगी। हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में जहां पर हम जैनिज्म के बारे में बात करेंगे। Thank.